Chapter eight application of integrals one mark series करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन देखो क्या दिया हुआ है। Find the area bounded by the curve y equal to cos x between x equal to zero and x equal to two pi. तो देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले ना इसका ग्राफ बनाएंगे। ये हमारा आ गया एक्स एक्सिस और ये आ गया हमारा वाई एक्सिस। अब हमें कहाँ से कहाँ तक बनाना है, ज़ीरो से लेकर टू पाई तक। ज़ीरो से टू पाई, तो ये ज़ीरो ले लो और ये टू पाई ले लो। अब इनके बीच में जो नंबर्स आते हैं वो लिखो, जैसे नाइन्टी, टू सेवेंटी, मतलब थ्री पाई बाय टू, ये नंबर्स लिख लिए हमने यहाँ पे, और पाई भी लिख लो वन एट्टी। अब देखो कॉस एक्स है ना, कॉस एक्स की मैक्सिमम वैल्यू, कॉस एक्स की मैक्सिमम वैल्यू वन होती है, तो यहाँ वन लिख दो। और कॉस एक्स की मिनिमम वैल्यू माइनस वन होती है, तो यहाँ माइनस वन लिख दो। अब एक एक करके वैल्यूज़ यहाँ रिप्लेस करते जाओ। जैसे सबसे पहले क्या है, ज़ीरो, यहाँ यहाँ पे ज़ीरो डालोगे तो कॉस ज़ीरो कितना हो जाएगा, कॉस ज़ीरो वन हो जाएगा, और वन देखो कहाँ पे है ये, तो इस पॉइंट को मार्क कर लेते हैं। इसी तरह दूसरा पॉइंट है नाइन्टी, कॉस नाइन्टी कितना होता है, इसको ना थोड़ा सा यहाँ रख लेते हैं, थोड़ा सा गैप अच्छा बनेगा ना, ग्राफ अच्छा बनेगा, ठीक है। अब देखो कॉस नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, कॉस नाइन्टी की वैल्यू ज़ीरो होती है, तो ज़ीरो यहाँ ये वाला पॉइंट हो जाएगा, है ना, क्योंकि नाइन्टी पे तो ज़ीरो है। नेक्स्ट पाई है, कॉस पाई की वैल्यू, कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन, तो माइनस वन ये रहा, ठीक है। अभी तक ये ये तीन पॉइंट मिले हैं। अब नेक्स्ट टू सेवेंटी, ये कितना होता है two seventy, cos three pi by two की वैल्यू ज़ीरो होती है, तो ज़ीरो कहाँ पे है, यहाँ पे ज़ीरो है, तो ये पॉइंट मिल गया। अब लास्ट कौन बचा, two pi, cos two pi की वैल्यू वन होती है, तो वन देखो कहाँ पे है, ये रहा ना वन, तो टू पाई पे वन यहाँ आ गया। अब इन पॉइंट्स को आप ज्वाइन करो और एक ग्राफ बनेगा, ये देखो ये बन गया हमारा ग्राफ, ठीक है। अब आप देखो आपको तीन एरिया मिल रहे हैं, एक ये वाला, एक ये वाला, और यहाँ से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर लो, और एक ये वाला। ये तीनों एरिया, ये तीनों का एरिया हम फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले क्या लिखो, एरिया बॉन्डेड रीजन। सबसे पहले हम यहाँ से ये वाला एरिया लेते हैं, इसकी लिमिट देखो क्या होगी, ये कहाँ से कहाँ तक है, ज़ीरो से लेकर नाइन्टी तक, तो लिखो zero to pi by two. फिर दूसरा वाला, दूसरा वाला यहाँ से यहाँ तक, पाई बाय टू से लेकर three pi by two, pi by two से लेकर थ्री पाई बाय टू। और तीसरा देखो क्या है, थ्री पाई बाय टू से लेकर टू पाई तक, थ्री पाई बाय टू से लेकर टू पाई। अब देखो जो आपने ये वाला एरिया लिया ना, ये जो है ना, ये दोनों एरिया पॉजिटिव होंगे, है ना। अगर आप ध्यान दो, ये वाई एक्सिस का ये पॉजिटिव होता है, ये वाई एक्सिस का नेगेटिव होता है, है ना। तो ये दोनों पॉजिटिव होंगे और ये नीचे की तरफ है ना, और ये वाई एक्सिस का नेगेटिव होता है, तो ये वाला नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव। तो यहाँ लिखो प्लस और वाई की value cos x, cos x d x. अब ये वाला एरिया लिया, इसमें देखो नेगेटिव है, तो यहाँ लिख दो minus cos x d x, और फिर यहाँ पर भी ये पॉजिटिव है तो positive sine x, sorry cos x d x. अब इनकी इंटीग्रेशन कर दो, कॉस एक्स की इंटीग्रेशन साइन एक्स, लिमिट लिख दो zero to pi by two, ये माइनस बाहर आ जाएगा, कॉस एक्स की साइन एक्स, लिमिट लिख दो पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू, और फिर इसकी क्या हो जाएगी sine x three pi by two से टू पाई। अब यहाँ पे वैल्यूज डालते चलो। देखो सबसे पहले आप पाई बाय टू डालो, sine pi by two one होता है और साइन जीरो जीरो होता है। फिर यहाँ पे sine three pi by two, sine three pi by two की वैल्यू माइनस वन होती है, तो यहाँ लिखो माइनस वन, और साइन नाइन्टी की वैल्यू बीच में माइनस, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होती है, ठीक है। अब यहाँ पे sine two pi, sine two pi की वैल्यू जीरो होती है, जीरो फिर माइनस, और sine three pi by two की वैल्यू माइनस वन होती है, तो ये बनेगा one minus two plus two हो जाएगा और ये प्लस वन हो जाएगा, तो आंसर आ गया फोर स्क्वायर यूनिट्स। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the area bounded by the curve y square equal to eight x and the line x equal to four. हमें क्या करना है, y square equal to eight x निकालना है और एक लाइन दी हुई है x इक्वल टू फोर। तो सबसे पहले देखो ये क्या है, ये पैराबोला है, ठीक है। ये कौन सा पैराबोला है, देखो आपके जो पेपर में ज़्यादातर दो ही पैराबोला आते हैं, वैसे होते तो चार हैं लेकिन पेपर में ज़्यादातर दो ही पूछते हैं, एक एक्स स्क्वायर वाला एक वाई स्क्वायर वाला। अगर एक्स स्क्वायर वाला है ना तो इसको ऊपर की तरफ बना दो, अगर वाई स्क्वायर वाला है तो इसको राइट हैंड, राइट हैंडेड बना दो। अब यहाँ पे देखो कौन सा है, y square equal to eight x है, तो ये कौन सा बनेगा, राइट हैंडेड पैराबोला, ये बन जाएगा वाई स्क्वायर एट एक्स, ठीक है। अब एक्स इक्वल टू फोर है, अब देखो आप इसको जितना मर्जी एक्सटेंड कर लो यहाँ से, तो x इक्वल टू फोर कहीं ना कहीं तो इसके साथ टच होगा ना, तो मान लो x इक्वल टू फोर यहाँ पे है, तो ये बनेगा।
यहाँ से आपने देखो ये x होता है ना, ये y होता है। मैं एक बार फिर बता देता हूँ आपको, ये x इक्वल टू फोर होगा, है ना। तो x इक्वल टू फोर की लाइन कैसे बनती है, फोर से सीधी लाइन खींच लो, ये बन जाएगी x इक्वल टू फोर की लाइन। तो वही हमने यहाँ पे किया। तो आपको ये दो एरिया मिल गए, एक ये वाला, यहाँ पॉइंट लिख दो ज़ीरो ज़ीरो, और ये वाला। अगर आप ध्यान दो ये दोनों सेम है, हम सिर्फ ऊपर वाले का निकालेंगे, नीचे वाले का टू टाइम्स कर देंगे, ठीक है। और ये पॉइंट लिख सकते हो फोर ज़ीरो। तो एरिया क्या बनेगा, area bounded region which is equal to two times. Two times क्यों कर रहे हैं, क्योंकि, और यहाँ पे ना एक वर्टिकल स्ट्रिप भी बना लो, वर्टिकल स्ट्रिप डिनोट करती है स्मॉल एरिया। तो यहाँ पे लिखो टू टाइम्स इंटीग्रल, लिमिट देखो क्या होगी इसकी, two, zero to four, zero to four, और फॉर्मूला होता है वाई डी एक्स, वाई की वैल्यू यहाँ से निकालो, ये बनेगा root eight x. Root eight x क्या होगा, देखो root eight into root x, root eight को हम लिख सकते हैं ना फोर इंटू टू, तो वो बनता है टू रूट टू, तो ये बनेगा टू रूट टू एक्स। यहाँ वैल्यू डाल दो इसकी और इंटीग्रेट कर दो, two root two x d x. ये टू रूट टू बाहर निकालो, टू टू ज़ा फोर, फोर रूट टू, एक्स की इंटीग्रेशन करनी है, एक्स की integration x two by two, और यहाँ लिमिट लिखो ज़ीरो टू फोर। अब यहाँ पे लिमिट डालो, पहले फोर डालो, फोर डालोगे कितना होएगा, फोर का square sixteen by two, zero डालने पे ज़ीरो हो जाएगा, तो ये और ये घंटा, तो कितना बन गया, एट फोर ज़ा thirty two root two square units. नहीं नहीं नहीं, गलत कर दिया, शिट। यहाँ पे ना रूट एक्स था, ठीक करना है इसको, ये रूट एक्स था, ये रूट था, यहाँ पे दोबारा करो, ये टू रूट टू बाहर आ जाएगा, ये बनेगा फोर रूट टू। अब यहाँ पे रूट एक्स बना है, रूट एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है, एक्स की पावर वन बाई टू होता है ना, रूट होता है ना वन बाई टू, तो इसकी इंटीग्रेशन होती है one by two plus one, one by two plus one, वो कितना होता है three by two upon three by two, तो ये उल्टा करके ऊपर आएगा टू बाई थ्री एक्स की पावर थ्री बाई टू। अब यहाँ पे लिमिट डालो, पहले ये टू बाहर निकालो, फोर टू ज़ा एट, एट रूट टू और ये थ्री बाहर। अब यहाँ लिमिट डालो, फोर की power three by two, zero डालने पे ज़ीरो हो जाएगा, तो इसको लिखो एट रूट टू थ्री, फोर को लिखो टू का स्क्वायर, ये और ये कटेगा, ये एट है, ठीक है। तो टू का क्यूब कितना हो गया, एट, एट एट ज़ा sixty four root two upon three square units. ये हो गया हमारा question complete. Question number three देखो क्या दिया हुआ है, find the area under the curve y equal to mod of x plus three between x equal to minus six to zero. तो देखो मॉड ऑफ x plus three का ग्राफ बनाते हैं पहले। पहले तो मॉड ऑफ x की डेफिनेशन क्या होती है, मॉड ऑफ x की डेफिनेशन होती है x when x is greater than equal to zero minus x when x is less than zero. तो ये बनेगा x प्लस थ्री। आपने क्या करना है, x की जगह यहाँ पे x प्लस थ्री करना है, ठीक है। अगर आप ये नहीं भी लिखना चाहते हो तो नहीं लिखो, हम आपको डायरेक्ट शॉर्टकट भी बता सकते हैं इसका, ठीक है। अगर जिसको ये डेफिनेशन नहीं लिखनी है उसके लिए एक और शॉर्टकट है, एक सेकेंड रुक जाओ बस। देखो जिसको ये डेफिनेशन मुश्किल लगी वो इसको छोड़ दो। देखो मॉड ऑफ एक्स का ग्राफ कैसे बनाते हैं, मॉड ऑफ एक्स का ग्राफ बनाते हैं। आपने देखना है यहाँ पे क्रिटिकल पॉइंट क्या है, यहाँ पे क्रिटिकल पॉइंट है ज़ीरो, तो आ, ये ज़ीरो होता है ना एक्स का, आपने यहाँ से एक सीधी लाइन खींच लेनी है, एक यहाँ से सीधी लाइन खींच लेनी है, ठीक है। इसी तरह सेम यहाँ पर भी। अब देखो आपने क्या करना है, अगर आपको ये डेफिनेशन नहीं आती, x प्लस थ्री को ज़ीरो पुट करो, x प्लस थ्री को ज़ीरो पुट करोगे तो x कितना आएगा, माइनस थ्री। अब आप देखो x का माइनस थ्री कहाँ पे है, ये मान लो ये माइनस थ्री होगा ना, क्योंकि ये ज़ीरो वन टू थ्री, फिर ये माइन ये minus one minus two minus three one minus one, ठीक है। x का माइनस थ्री यहाँ होगा, यहाँ से सीधी लाइन खींच लो, एक इधर एक इधर, ये बन गया इसका ग्राफ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या कहता है, x equal to zero, x equal to zero ये लाइन होगी, x इक्वल टू ज़ीरो ये लाइन होगी, ठीक है, x इक्वल टू ज़ीरो ये वाली लाइन, इस लाइन में x हमेशा ज़ीरो होता है। अब x equal to minus six है, तो आप देखो माइनस सिक्स कहाँ होगा, x का माइनस सिक्स यहाँ पे होगा, तो माइनस सिक्स से सीधी लाइन खींच लो, ये देखो ये हमने माइनस सिक्स से सीधी लाइन खींच ली, ठीक है। तो हमें एक एरिया ये वाला मिल गया और एक एरिया ये मिल गया, बस एरिया निकाल दो, खत्म। ज़रूरी नहीं है कि आपको मॉड की डेफिनेशन याद रखनी है, ऐसे भी कर सकते हो। तो एरिया बाउंडेड रीजन, देखो आपने इसको दो एरिया में डिवाइड करना है, एक एरिया ये वाला, एक एरिया ये वाला।
एक ये वाला एरिया लेना है, माइनस लिमिट होगी माइनस सिक्स से माइनस थ्री, और दूसरा एरिया प्लस माइनस थ्री से ज़ीरो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे है y equal to mod of x plus three. एक चीज़ हमेशा याद रखो, जो आपकी राइट साइड में लाइन होगी ना, एक लेफ्ट साइड है, ये राइट है, ये लेफ्ट है, ये हमेशा पॉजिटिव होगा, राइट वाला हमेशा पॉजिटिव होगा, और ये लेफ्ट है, ये वाला हमेशा नेगेटिव होगा। एक्स प्लस थ्री है ना, तो ये नेगेटिव एक्स प्लस थ्री। अगर नहीं समझ आया, डेफिनेशन तो लिखी हुई है कि माइनस थ्री के राइट में पॉजिटिव, माइनस थ्री के लेफ्ट में नेगेटिव। बस यहाँ वैल्यूज डाल दो। अब यहाँ पे देखो पहली वैल्यू क्या है, ये आपने माइनस सिक्स से माइनस थ्री लिया, तो इसकी value minus x plus three, और फिर माइनस थ्री से ज़ीरो तक एक्स प्लस थ्री, ठीक है। लेफ्ट साइड हो तो नेगेटिव, देखो सेम ही लिखा है, लेफ्ट साइड हो नेगेटिव, राइट साइड हो तो पॉजिटिव। बस इंटीग्रेशन कर दो इधर तो खत्म हो गया। इसकी इंटीग्रेशन क्या होगी, x square upon two plus three x minus six से माइनस थ्री। इसकी इंटीग्रेशन होगी x square upon two plus three x minus three से ज़ीरो। अब यहाँ पे लिमिट डालना शुरू कर दो, माइनस थ्री का square nine upon two minus nine, minus six डालोगे thirty six upon two eighteen minus eighteen, zero डालने पे ज़ीरो ही आएगा, माइनस थ्री का square nine by two minus nine, करो सॉल्व इसको अब, ये और ये कैंसिल, ये बनेगा minus nine by two plus nine, ये बनेगा minus nine by two plus nine, nine by two nine by two eighteen by two minus, ये कितना बन जाएगा, ये बनेगा माइनस नाइन और नाइन प्लस नाइन एटीन हो जाएगा। तो आंसर आ गया नाइन स्क्वायर यूनिट्स। ये हो गया हमारा question complete. Question number four देखो क्या दिया हुआ है, the area of the parabola y square equal to four a x bounded by its latus rectum. हमें क्या करना है, पैराबोला निकालना है, एरिया निकालना है पैराबोला का लेटस रेक्टम में। देखो पहले कैसे करेंगे, y square equal to four a x दिया हुआ है। अब ये कौन सा पैराबोला है, वाई स्क्वायर हो तो राइट हैंडेड, कौन सा पैराबोला होता है, राइट हैंडेड, ये वाला पैराबोला बनेगा। अब लेटस रेक्टम क्या होता है, देखो ये जो पॉइंट होता है ना, ये ये फोकस होता है, और ये पॉइंट होता है ए ज़ीरो, क्या होता है ए ज़ीरो, और ये पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो। तो जो लाइन फोकस से क्रॉस करती है, आपने इलेवंथ में पढ़ा हुआ है, जो लाइन फोकस से क्रॉस करती है उस लाइन को लेटस रेक्टम कहते हैं। क्या कहते हैं, लेटस रेक्टम।
तो हमें क्या करना है, हमें ये वाला एरिया निकालना है और ये वाला एरिया निकालना है, ठीक है। तो आप क्या करो, ये दोनों सेम है, टू टाइम्स कर दो, बस हो गया ख़त्म ये भी। तो एरिया बॉन्डेड रीजन, देखो सबसे पहले टू टाइम्स लिखो, लिमिट क्या होगी, जीरो से लेकर ए तक, एक्स एक्सिस की लिमिट लेंगे, और यहाँ से वाई की वैल्यू निकाल लो, ये होता है वाई डी एक्स। वाई की वैल्यू क्या आएगी, स्क्वायर को उधर ले जाओ, root four a x, four का रूट टू, ए का रूट रूट ए, एक्स का रूट रूट एक्स। अब यहाँ वैल्यू डालो, ये बनेगा two root a root x d x. अब यहाँ पे टू रूट ए बाहर निकाल लो, ये टू रूट ए बाहर आ जाएगा, रूट एक्स की इंटीग्रेशन ये है एक्स की पावर वन बाई टू, तो क्या होती है one by two plus one, three by two upon three by two. अब ये टू, ये टू बाई, ये उल्टा हो जाएगा, तो ये टू इससे मल्टीप्लाई होगा, टू टू सा फोर और थ्री इसके नीचे आ जाएगा। अब यहाँ पे लिमिट डालो, ए की power three by two minus zero, और ये वाला टू हमने छोड़ दिया ना, ये भी टू था यहाँ पे, तो ये टू और ये टू टू सा फोर होना था और ये एट होना था, इसको एट लिख दो। ये है रूट है ना, रूट को लिखो वन बाई टू और ए की पावर थ्री बाई टू। तो when bases are same, bases are same, powers are added. तो one by two plus three by two कितना हो जाएगा, फोर बाई टू, वो टू हो जाएगा। ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। अब एक लास्ट बचा है बस, फिर ख़त्म ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया हुआ है, the area of the region y equal to x square and the line y equal to two and y equal to five is. देखो कैसे करेंगे, हमारे पास y equal to x square दिया हुआ है, मतलब x square equal to y। तो हमने बताया जब x square हो तो ये कौन सा पैराबोला होता है, ऊपर की तरफ वाला, ठीक है, ये ऐसे बनेगा। अब नेक्स्ट है y equal to two, y equal to two देखो कहाँ होगा, ये x, ये y होता है ना, यहाँ पे y to होता है और y five होता है, ठीक है। आपने क्या करना है, y का टू है, यहाँ से एक सीधी लाइन खींच लो, ये बन गया y इक्वल टू टू, और फिर y इक्वल टू फाइव है, फाइव से सीधी लाइन खींच लो, ये बन गया y इक्वल टू फाइव। तो हमें ये एरिया मिल गया, दोनों सेम है, एक का निकालेंगे दूसरे का डबल कर देंगे। तो एरिया बॉन्डेड रीजन, देखो टू टाइम्स लिमिट देखो क्या होगी, टू से लेकर फाइव तक। अब देखो यहाँ पे हमने लिमिट y की डाली है, है ना, तो हमें यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा अब x dy। ये चीज़ हमेशा याद रखो, अगर आप लिमिट y की ले रहे हो तो x कर देना यहाँ पे। यहाँ से x की वैल्यू निकालो, स्क्वायर उधर चला जाएगा, ये बनेगा रूट वाई और इसकी इंटीग्रेशन कर दो। रूट वाई को लिख दो y की पावर वन बाई टू। इसकी इंटीग्रेशन देखो क्या होगी, y की power one by two plus one, three by two, और यहाँ पे भी थ्री बाई टू, और यहाँ लिमिट डाल दो। ये टू उल्टा करके बाहर आ जाएगा, फोर बाई थ्री, लिमिट डालो फाइव की पावर थ्री बाई टू और फिर टू की पावर थ्री बाई टू। देखो यहाँ पे है फाइव की पावर थ्री, फाइव की पावर थ्री कितना होता है एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस की पावर वन बाई टू बचेगा, और यहाँ पे टू का क्यूब एट, एट की पावर वन बाई टू, और वन बाई टू को हम कैसे लिख सकते हैं रूट वन पच्चीस, एक सौ पच्चीस, और इसको रूट एट। एक सौ पच्चीस का रूट क्या होता है, एक सौ पच्चीस होता है ना, पच्चीस इंटू पाँच, तो ये बनता है फाइव रूट फाइव, ये बन गया फाइव रूट फाइव और ये बनेगा टू रूट टू। ये हो गया क्वेश्चन हमारा कंप्लीट।